Hi friend, welcome to my channel SK Sonu Tech World. Friend, सबसे पहले आपको नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। माता रानी की कृपा आप सभी पर बनी रहे, आप दिन दुना रात चौगुना प्रगति करते रहें। चलिए फ्रेंड, देखते हैं जेपी यूनिवर्सिटी छपरा स्नातक पार्ट वन सेशन उन्नीस बाईस परीक्षा का तिथि हुआ फाइनल। जेपी यूनिवर्सिटी की तरफ से एक अपडेट आ चुकी है, आखिर उसमें क्या कुछ बताया गया है, चलिए हम लोग पूरी डिटेल के साथ देख लेते हैं। चलिए फ्रेंड, वीडियो शुरू करेंगे उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें, घंटी को दबाएं ताकि आने वाली और भी जानकारी आपको सबसे पहले मिले। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड, आप लोग यहाँ देख देख सकते हैं छह कॉलेजों के छात्र छात्राएं स्नातक परीक्षा में होंगे शामिल। फ्रेंड, ये गोपालगंज के लिए न्यूज है, उससे आपको कोई लेन देन नहीं है, ये वहाँ के लिए बताया गया है छः कॉलेज। चलिए हम लोग पूरी डिटेल के साथ जानेंगे। स्नातक फर्स्ट ईयर की परीक्षा की तैयारी शुरू, बनेंगे तीन सेंटर, यानी कि गोपालगंज में तीन सेंटर बन सकते हैं। चलिए आगे क्या कुछ बताया गया है इसमें हम लोग देख सकते हैं। देखिए फ्रेंड, आप लोग यहाँ देख सकते हैं कॉलेज में स्नातक फर्स्ट ईयर सत्र उन्नीस बाईस की परीक्षा की तैयारी शुरू हो गई है। परीक्षा के लिए इस बार अनुमंडल स्तर पर केंद्र बनाए जाने की तैयारी है। विश्वविद्यालय इसी माह परीक्षा शेड्यूल जारी कर सकता है। इतना साफ हो गया है, परीक्षा अगले माह पूरी करा ली जाएगी, यानी कि ये अक्टूबर है, नवंबर में आप सभी का परीक्षा करा लिया जाएगा। जैसा कि मैं पहले ही इसके वीडियो में एक बताया था कि आप सभी का नवंबर में एग्जाम हो सकता है, तो बहुत लोग एक कमेंट किए कि मैं जेपी यूनिवर्सिटी के स्पेशल ग्रुप में हूँ, मेरे पास स्पेशल इन्फॉर्मेशन आया है कि पच्चीस से एग्जाम होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। जेपी यूनिवर्सिटी के इंटरनल सूत्रों से खबर मिली थी कि नवंबर में आप सभी का एग्जाम हो सकता है। चलिए आगे क्या कुछ बताया गया है देख लेते हैं। परीक्षा विभाग के सूत्रों की माने तो विषयवार परीक्षा का शेड्यूल तैयार कर लिया गया है, कुलपति के अनुमोदन का इंतजार है। फ्रेंड, आप लोगों का जो शेड्यूल है उसको तैयार कर लिया गया है, कुलपति का जो है अनुमोदन का इंतजार हो रहा है। आपको बता दूं कि शहर के महेंद्र महिला college, Kamla Rai college, Gopeshwar college, BPS college में बुधवार को परीक्षा की जानकारी लेने के लिए छात्र छात्राएं पहुंचे थे। इस बार गोपालगंज, सिवान और छपरा में करीब बत्तीस हजार परीक्षार्थी स्नातक की परीक्षा में शामिल होंगे। विश्वविद्यालय के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर अनिल कुमार सिंह ने बताया कि समय पर सभी लंबित कोर्स की परीक्षा को पूरा कराया जाएगा, यानी कि जो भी एग्जाम लंबित है, पेंडिंग है, उसको जल्द से जल्द क्लियर किया जाएगा।
कुलपति के अनुमोदन के बाद परीक्षा के लिए तिथि जारी कर दी जाएगी। यूजीसी के अनुसार स्नातक का सिलेबस तीन साल का है। प्रत्येक वर्ष फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ईयर की परीक्षा करानी है। फ्रेंड, आपसे एक बार मैं फिर कह रहा हूं कि अगर आप क्वेश्चन बैंक नहीं लिए हैं तो क्वेश्चन बैंक ले लें। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप उसको परचेज कर सकते हैं या आप मार्केट से भी जाकर क्वेश्चन बैंक को ले सकते हैं, जहां से आपको सुविधा हो वहां से आप लोग ले सकते हैं। हमारे पास लीजिएगा तो आपको पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड करना होगा, उससे आप लोग देख सकते हैं कि पिछले साल कैसा क्वेश्चन पूछा गया है। उसमें पिछले पाँच साल का क्वेश्चन आपको मिलेगा, जिससे आपको तैयारी करने में मदद मिलेगी। बहुत बार ऐसा भी होता है कि रिपीट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाता है, जिससे आपको तैयारी करने में मदद मिलती है। फ्रेंड, मैं आपको कोशिश करता हूं सही और सटीक जानकारी देने का। जैसा कि मैं आपको इसके पहले भी बता चुका था कि नवंबर में आप सभी का एग्जाम शुरू होगा, लेकिन बहुत से लोग एक कमेंट कर देते हैं, कुछ लोग होते हैं, अब क्या बताएं उन लोगों को कि मैं स्पेशल जेपी यूनिवर्सिटी के ग्रुप में हूँ, मेरे पास स्पेशल खबर आया है। हो सकता है उनके पास स्पेशल खबर आया होगा, लेकिन मेरे पास जितना जानकारी आया था कि आप सभी का एग्जाम नवंबर में ही होगा। तो फ्रेंड, उम्मीद है कि यह जानकारी आप सभी को पसंद आई होगी। तो कृपया अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको सही और सटीक जानकारी दी जाती है। फ्रेंड, फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।